चंडीगढ़ म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के मेयर के चुनाव में आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के पास स्पष्ट बहुमत था, लेकिन इसके बावजूद उनके मेयर के उम्मीदवार कुलदीप सिंह को पराजित घोषित कर दिया गया और भाजपा से उम्मीदवार मनोज सोनकर को विजयी घोषित किया गया। कुल 36 वोटों में से आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के पास 20 वोट थे। तो वहीं आम आदमी पार्टी से सांसद राघव चड्ढा ने कहा है कि भाजपा ने अपने नेता अनिल मसीह को पीठासीन अधिकारी बनाया, जिन्होंने आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के आठ वोटों को अमान्य घोषित कर दिया, इनवैलिड घोषित कर दिया, जिसके चलते उन्हें पराजित घोषित किया गया। तो वहीं अब आम आदमी पार्टी और कांग्रेस ने न्यायालय का दरवाजा खटखटाने का निर्णय लिया है। कांग्रेस के नेता राहुल गांधी ने कहा है कि चंडीगढ़ म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के मेयर के चुनाव में भाजपा ने लोकतंत्र की हत्या की है, तो वहीं भाजपा सत्ता में दिल्ली में बने रहने के लिए क्या कुछ नहीं कर सकती। इसी तरह से आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक एवं दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने भी कहा है। तो वहीं आम आदमी पार्टी और कांग्रेस पार्टी के लिए संतोषजनक बात ये रही है कि उनके एक भी पार्षद ने क्रॉस वोटिंग करते हुए भाजपा को वोट नहीं दिया है। तो वहीं हाल में अरविंद केजरीवाल ने कहा था कि इंडिया गठबंधन के लिए पहली जीत चंडीगढ़ म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के मेयर के चुनाव में सामने आएगी, लेकिन उनके आठ पार्षदों के वोटों को अमान्य इनवैलिड घोषित कर दिया गया, जिसके बाद उन्हें वहां पर पराजित बताया गया।